केवीएस की तैयारी अगर आप कर रहे हैं तो केवीएस पीआरटी इंटरव्यू की भी तैयारी हम लखनऊ में करवाना शुरू करने वाले हैं। हाय दोस्तों, रोजगार बुलेटिन में आपका स्वागत है और आज मैं आपको दो खबरें बताने वाला हूं। ये बीटीसी और बीएड वाले स्टूडेंट से जुड़ी हुई हैं, लेकिन अभी तक अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन नहीं करा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आप हमारे TELEGRAM GROUP और whatsapp group को ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आपको सारे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन मिलते रहें। आज की खबर में हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे सुपर टेट की वैकेंसी कभी आएगी ही नहीं। इसके ऊपर मैंने पहले भी वीडियो बनाया था, अगर आपको याद हो, ना याद हो तो आप जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लीजिएगा। मैंने पाँच महीने पहले, छः महीने पहले ही ये बात बता दी थी कि सुपर टेट जैसा एग्जाम कभी उत्तर प्रदेश में अब होगा ही नहीं, और उत्तर प्रदेश की सरकार ने मेरी इस बात पे पूरी तरह से मुहर भी लगा दिया है। साथ ही मैं आपको ये भी बताया था कि Lt grade और बीईओ की वैकेंसीज बहुत जल्दी आने वाली हैं, तो वो भी बहुत जल्दी आने वाली हैं, ये भी प्रिंट मीडिया में छप चुका है। तो मैं आपको दोनों ही खबरें बता देता हूं। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं सुपर टेट की, ठीक है। RTI एक दाखिल करी गई थी, उसके अंदर बताया, पूछा गया था कि कृपया साफ-साफ बता दीजिए सर, कब तक शिक्षक भर्ती आएगी, अगर नहीं आएगी तो कब तक, और 69,000 के बाद आज तक भर्ती ना आई, युवा कब तक किताब पकड़कर हर रोज इंतजार करे, अगर अनुपात समानुपात ठीक है तो कोई बात ही नहीं, लेकिन साफ-साफ बता दीजिए कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती कब आएगी, क्या सुपर टेट होगा, क्या यूपी टेट होगा कभी, आ, के नाम पर गलत आख्या ना देने का जो भी, जो भी आपकी योजना है वो लिखित में बताइए। ये RTI में मांगा गया था। याचिकाकर्ता ने RTI में आगे लिखा है कि प्रशिक्षण प्राप्त कर चुके लगभग 8 लाख प्रशिक्षित नए प्राथमिक शिक्षक भर्ती के इंतजार में हैं। लगभग 3 वर्षों से विभाग में कोई भी नई शिक्षक भर्ती नहीं आई है। डीएलएड परिवार के लाखों लाख प्रशिक्षित दर दर भटक रहे हैं। ज्ञात है कि कुछ दिन पूर्व सरकार द्वारा बेसिक शिक्षा विभाग में यूपी सरकार ने 69,000 शिक्षक वैकेंसी के दौरान सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा देकर स्वीकार किया कि बेसिक शिक्षा में five one, five triple one two कि, कितने पद खाली हैं, फाइव ट्रिपल वन टू इतने पद खाली हैं, इक्यावन हजार एक सौ बारह। Sixty eight thousand five hundred शिक्षक भर्ती में करीब बाईस हजार शेष शिक्षक के पद, पद रिक्त हैं जो नई भर्तियों में जोड़ा जाए। अन्य वर्षों की तुलना में नौनिहाल का प्रवेश पिछले वर्ष सर्वाधिक हुआ है एवं प्रत्येक वर्ष लगभग 15,000 से 20,000 शिक्षक सेवानिवृत्त होते हैं। अतः 97,000 भर्ती का प्रक्रिया आरंभ करें। कितनी भर्तियां मांगी हैं याचिकाकर्ता ने? 97,000। अगर आप इसमें 3,000 और जोड़ दें तो 1 लाख हो जाएगा, ठीक है। अतः श्रीमान से निवेदन है कि आप हमारे अधिकारों की रक्षा करें और डीएलएड बीटीसी को प्राथमिकता दें और संख्या में प्राप्त हो चुकी बेसिक शिक्षा, मतलब ये है कि जल्दी से जल्दी आप अपना विज्ञापन निकालें। अब मैं आपको बताता हूं सरकार की तरफ से इस पे क्या जवाब आया है। देखिएगा, 14 अक्टूबर 2023 को इसका जवाब आया है। Remarks वर्तमान में भर्ती हेतु योजना अनुबंधित नहीं है। क्या है? नहीं है, ठीक है। Officer name Shri Bhaskar Pandey, joint secretary हैं ये। ऑर्गेनाइजेशन इनकी क्या है? Government of Uttar Pradesh. Contact address इनका क्या है? चीफ मिनिस्टर सेक्रेटरिएट से है ये, रूम नंबर 321 उत्तर प्रदेश सेक्रेटरिएट लखनऊ। और आप देख सकते हैं इनका ईमेल आईडी भी दिया गया है Bhaskar dot one two two one four at the rate G O V dot in. जो इनका कॉन्टैक्ट नंबर है वो है जीरो फाइव टू टू, जो कि लखनऊ का कोड है। उसके बाद triple two six three five zero ये इनका कॉन्टैक्ट है, जो भी हमारे ये ऑफिसर हैं। और सर ने एक ही बात बताई है यहाँ पे, वर्तमान में भर्ती हेतु योजना अनुबंधित नहीं है। बहुत साफ तरीके से ये बता दिया गया है। तो आप अगर तैयारी कर रहे हैं तो तैयारी करते रहिए, तैयारी करने में कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन फिलहाल कोई यहाँ पे नौकरी दिखती हुई, लेकिन फिलहाल यहाँ नया नोटिफिकेशन आता हुआ नहीं दिख रहा है। लेकिन यहीं पे बीएड वालों के लिए एक बहुत अच्छी खबर है, और बीएड वालों को बता दूं कि उनको प्राइमरी टीचर से तो निकाल दिया गया, तो पिछली वाली न्यूज़ उनके किसी काम की नहीं थी, लेकिन ये वाली न्यूज़ आपके बहुत काम की है। शिक्षक भर्ती का योग्यता का विवाद खत्म हो चुका है, जल्द ही जारी किया जाएगा विज्ञापन। धरना, धरना दे रहे प्रतियोगिताओं को आयोग के अफसरों ने दी जानकारी, ठीक है। और <clears throat> ये RTI में जानकारी नहीं दी है, मैं आपको बता दूं, लेकिन उन्होंने मौखिक रूप से, मतलब कि ओरल रूप से उनको जानकारी दी है। और ये बताया कि राजकीय इंटर कॉलेज में प्रवक्ता, यानी कि राजकीय इंटर कॉलेज का मतलब होता है GIC, government inter college, Lt grade शिक्षक और खंड शिक्षा अधिकारी, जिसको बोलते हैं हम ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर बीईओ के पदों की भर्ती की योग्यता संबंधित विवाद पूरे होने के दावे किए जा रहे हैं। तीनों पदों के लिए जल्द विज्ञापन जारी करने की संभावना है। इन पदों की भर्ती के लिए मांग कर रहे छात्रों को धरना दे रहे प्रतियोगियों को उत्तर प्रदेश की सेवा आयोग के अफसरों ने यह जानकारी दी। तीनों पदों के लिए लोक सेवा आयोग की ओर से भर्ती की जानी है, लेकिन योग्यता को लेकर विवाद बना हुआ था। विज्ञापन में देरी के पीछे यही कारण माना जा रहा है। इसी को लेकर प्रतियोगी छात्र मोर्चा बैनर वाले प्रतियोगियों ने बृहस्पतिवार को आयोग पर धरना दिया था। मोर्चा के अध्यक्ष विक्की खान जी, इनको आप जानते ही होंगे, उन्होंने बताया कि आयोग के अनुभाग अधिकारियों ने बताया कि योग्यता संबंधी विवाद का निपटारा हो चुका है और इसके प्रस्ताव का अनुमोदन के लिए गया है। अनुमोदन मिलने पर एक सप्ताह में विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। मेरा ऐसा मानना था, पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि 2024 के जनवरी फरवरी में Lt ग्रेड आ जाएगा। देख लो यहाँ पे यही चीज लिखी है। मेरा ऐसा मानना था कि Super TET कभी होगा ही नहीं। पिछली न्यूज में मैंने ये चीज आपको क्लियर कर दी। प्रतियोगियों ने Lt grade 2018 के तहत हुई भर्तियों में रिक्त पदों पर मांग को लेकर माध्यमिक शिक्षा निदेशालय पर धरना दिया था और ज्ञापन सौंपा। इस दौरान अफसरों ने जल्द काउंसलिंग कराने का आश्वासन दिया। तो कुल मिला के ये बात है, और मैं आपको याद दिला दूं कि मेरी न्यूज़ बहुत ही ज़्यादा कंफर्म रहती है, बहुत ही सोचा समझा एनालिसिस रहता है। और मैंने आपको बताया था कि Lt grade बहुत जल्द होने वाला है और सुपर टेट कभी होगा ही नहीं। तो आने वाली खबरों के लिए इसी चैनल पे बने रहें, हमारे whatsapp group और TELEGRAM GROUP को ज्वाइन कर लीजिएगा। तैयारी हम आपकी लगातार करवा ही रहे हैं। केवीएस की तैयारी अगर आप कर रहे हैं तो केवीएस पीआरटी इंटरव्यू की भी तैयारी हम लखनऊ में करवाना शुरू करने वाले हैं। तो आप हमारे साथ जुड़ जाइए और मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।